प्यारो, आज का जो मेरा विषय है परमेश्वर की क्षमा का सामर्थ, या इसको आप कह सकते हो कि पश्चाताप का सामर्थ। हम सभी पहले अविश्वासी थे, परमेश्वर को नहीं जानते थे। हो सकता है कि शायद हम एक क्रिश्चियन परिवार में जन्मे हो, आप में से कोई अगर जन्मा है तो, पर फिर भी विश्वासी तो नहीं थे, परमेश्वर को हम नहीं जानते थे, परमेश्वर से बहुत दूर थे। हर एक व्यक्ति के जीवन में तीन पड़ाव आते हैं। पहले वो अन्य अविश्वासी था, अन्य विश्वास में था, परमेश्वर ने उसको उसकी पहचान दी। तो सबसे पहले जो आता है वो पापों की क्षमा आता है, और उसके बाद प्रभु उसको अपना बेटा बनाता है, अपना चेला बनाता है। फिर वो एक विश्वासी कहलाता है, और विश्वासी होकर कहीं ना कहीं कई बातों में हम परमेश्वर के वचन के खिलाफ जाते हैं, पाप में गिरते हैं, और वहाँ पे भी पापों की माफो, माफ़ी की आवश्यकता होती है। और तीसरा एक पड़ाव होता है कि एक विश्वासी होकर हमें दूसरे विश्वासी को भी माफ़ करना होता है, जहाँ कई हम में से कई शायद पीछे हटते हो, शायद हमारा अहम हमें, अ, ऐसा करने के लिए रोकता हो, या फिर हो सकता है कि वो आसान नहीं हो। तो उन सारी बातों के ऊपर आज हम बात करेंगे और परमेश्वर का वचन हमसे बातें करें। आइए हम एक फिर से एक बार आंखें बंद करें, अपने आप को तैयार करें और कहे कि प्रभु आज तेरे पश्चाताप के सामर्थ्य को समझने के लिए प्रभु आप हमारी सहायता करिए। परमेश्वर पिता, प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम में हम आपके अनुग्रह के सिंहासन के पास आते हैं। पिता, हम धन्यवाद करते हैं आपकी भलाइयों के लिए, आपकी आशीषों के लिए। प्रभु आपने हमें अपनी पहचान दी और आज ये मौका दिया कि प्रभु फिर से एक बार हम तेरी आराधना कर सके, प्रभु फिर से एक बार हम तेरे नाम के नाम को दुहाई दे सके, तेरे नाम में गवाही दे सके। और प्रभु आज हम जब तेरे वचन को सुनने वाले हैं, प्रभु हमारी मन की आंखों को तू खोल दे, प्रभु हमें समझने वाला हृदय दे, ताकि प्रभु तेरी जो बातें, तेरा जो वचन हम पर आए, हमारे कानों पर पड़े, प्रभु वो हमारे हृदयों में बस जाए और वो सौ प्रतिशत फल लेकर आए। पवित्र आत्मा, हम सभी अपने आप को आपके हाथों में समर्पित करते हैं। प्रभु हम नहीं, पर प्रभु आज आपका पवित्र आत्मा मुझसे और हम सब से बातें करे। पवित्र आत्मा सिर्फ आप ही हमारे शिक्षक हो, हम आपसे सुनना चाहते हैं, हम आपसे सीखना चाहते हैं। प्रभु आप हमसे बातें करिए और हमें सिखाइए। हमारी ये विनती प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम में है, आपने सुनी है, हम धन्यवाद करते हैं प्रभु यीशु के नाम में, आमीन। पश्चाताप है ना, प्रायश्चित, पश्चाताप।
एक सच्चा पश्चाताप हमारे जीवन को बदल के रख सकता है और परिवर्तित कर सकता है। एक सच्चा पश्चाताप, है ना। पश्चाताप मतलब सिर्फ रिग्रेट नहीं है कि हाँ प्रभु मैं सिर्फ दुखी होता हूँ। कई बार हम रोते हैं पर उसके, उसको हम हमारे जीवनों में से निकालते नहीं हैं, तो वो पश्चाताप नहीं है, वो सिर्फ एक रिग्रेट है कि प्रभु मैं दुखी हूँ, है ना। पर एक सच्चा पश्चाताप, जब हम यू टर्न लेते हैं, नहीं, परिवर्तन का मतलब है, परि मतलब गोल राउंड। हम जब अपने जो भी हमारे जीवनों में पाप हुआ है वहां से जब हम यू टर्न लेते हैं, उस दिशा में फिर नहीं जाते हैं, हमारी सोच भी उस दिशा में फिर नहीं जाती है, तब उसको कहते हैं एक सच्चा पश्चाताप। एक सच्चा पश्चाताप हमारे जीवन को परिवर्तित करता है। प्यारो, ये कोई मायने नहीं रखता है कि अब तक, शायद आप में से यदि कोई पहली बार प्रभु के विषय में जान रहा है, प्रभु के पीछे चलना शुरू किया है, ये मायने नहीं रखता है कि अब तक आप कैसा जीवन जिए हो। ये कोई मायने नहीं रखता है कि आपका भूतकाल, आपका पास्ट कैसा था। ये मायने नहीं रखता है कि आपने कौन से कौन से पाप किए हैं प्रभु को जानने से पहले। अब तक का आपका जीवन कैसा भी रहा हो, पर यदि सच में आप पश्चाताप करोगे, परमेश्वर को अपने आप को दोगे कि हम परमेश्वर अपने आप को बदले, आपको बदले, जब आप परमेश्वर के हाथों में, पवित्र आत्मा के हाथों में समर्पित होंगे, परमेश्वर आपके वर्त-, वर्तमान को भी आशीष देगा और आपके भविष्य को वो बदल के रख देगा। परमेश्वर के पश्चाताप का, परमेश्वर की ये माफी का ये सामर्थ्य है। जब हम पश्चाताप करते हैं, परमेश्वर की ओर से वो करुणा के साथ उनकी माफी हमारे ऊपर रिलीज होती है। सिर्फ यीशु के पास आना है और पवित्र आत्मा को हमें समर्पित होना है कि वो हमें बदले। उन सारी बातों से परमेश्वर हमें बदल कर उनके जैसा बनाए। एक सभा में परमेश्वर के दास प्रचार कर रहे थे और वहां पर एक इंसान आया हुआ था। उन्होंने थोड़े ही समय के पहले किसी का खून कर दिया था, मर्डर कर दिया था। और भरी सभा में प्रचार चालू था और परमेश्वर ने उसके दास को कहा कि ये नाम से इस व्यक्ति को तू पुकार। और उसने उस नाम वाले व्यक्ति को कहा कि भाई प्रभु आपको बुला रहे हैं। वो सोचने लगा कि ये तो मेरा नाम है, पर मैं तो पापी हूं, मैंने तो एक व्यक्ति का खून कर दिया है। और परमेश्वर के दास ने कहा कि प्रभु चाहता है कि आप आगे आए, क्योंकि प्रभु आपके विषय में बात कर रहा है और प्रभु आपको उस गिल्ट से, उस दोषित भावना से छुड़ाना चाहता है और एक नया जीवन दे-, देना चाहता है। फिर भी वो व्यक्ति की हिम्मत नहीं हुई आगे जाने के लिए। और फिर प्रभु के दास को प्रभु ने बताया कि ये व्यक्ति है, उसके शर्ट के कलर, उसके पैंट के कलर और उसका पूरा नाम बताकर प्रभु के दास ने उसको बोला, भाई मैं आपसे बात कर रहा हूँ। और वो रोते हुए आगे जाता है और परमेश्वर ने जो जो उसके जीवन में हुआ था प्रभु के दास के द्वारा उसने बातें की।
और वहाँ पर वो रोने लगा और वो कहने लगा कि क्या प्रभु मुझे माफ़ करेगा? उसने प्रभु के दास ने कहा, जब प्रभु ने आपका नाम लेने के लिए कहा तभी प्रभु ने कहा कि मैं उनको माफ़ करता हूँ, मैं उनको क्षमा करता हूँ। पर ज़रूरत क्या है? कोई ना कोई रीति से कोई तो उसको, उसको उस मीटिंग में, उस प्रभु के भवन में लाया होगा। प्रभु का आत्मा काम कर रहा था और उसने रिस्पॉन्ड किया, वो वहां पर गया, परमेश्वर की उपस्थिति में गया। प्यारो, जब आप अपने आप को पवित्र आत्मा को समर्पित करोगे, प्रभु को, प्रभु के हाथों में अपने आप को रखोगे, वो चाहे कैसे भी पाप हो, परमेश्वर उसको क्षमा करेगा और एक नए जीवन की ओर परमेश्वर आपको ले जाएगा। अब्राहम, हम कई बार उसके विषय में जान, जानते हैं, पढ़ते हैं। नहीं, अब्राहम आपको पता है एक मूर्ति पूजक देश से और उसके पिता और उसके पूरे खानदान का जो पेशा था, मतलब उनका जो बिजनेस था, वो मूर्तियां बनाने का था। और परमेश्वर ने उनको आवाज़ दी, परमेश्वर की आवाज़ को उस-, उसने रिस्पॉन्स किया। परमेश्वर ने उसको एक बड़ी प्रजाति के लिए खड़ा किया, उसके खुद के चुने हुए वंश के लिए उसको खड़ा किया और उसको विश्वास का पिता भी ठहराया। मूसा, मूसा पता है आपको, वो भी एक मर्डरर था। जब उसने देखा कि उसके जात भाई, एक हिब्रू भाई का एक मिस्री उसको मार रहा था, उसके ऊपर जुल्म कर रहा था, उससे वो सहा नहीं गया और आवेश में आकर वो उसको मार देता है और वो खून, एक, एक खून कर कर वो वहाँ से भाग जाता है, क्योंकि उसको डर लगता है कि शायद अभी ये फिरौन या वहाँ के लोग उसको ताड़ना देंगे या उसको मार डालेंगे। वो वहाँ से चला जाता है। वो भी एक खूनी था। पर प्यारो, जब परमेश्वर ने उसको चुना हुआ था और परमेश्वर के पास वो आता है, परमेश्वर ने उसको एक अगवा बनाया और अपनी गुलामी में जो प्रजा थी उसको छुड़ाने के लिए उसको एक लीडर के रूप में लोगों के सामने रखा। ये भी एक पापी था, पर परमेश्वर ने उसको माफ किया और एक अगवा बनाया। साउल राजा, अ, सा-, साउल राजा नहीं, पर साउल जो परमेश्वर का दास, बाद में वो पाउल बना, है ना। साउल पहले वो एक पापी था, लोगों को, प्रभु के लोगों को सताने वाला। यहाँ तक कि जो स्टेफन का जब उसको पथराव करके मार डाला गया, उसके जिसके चरणों में उसके कपड़े या उसके वो रखा गया था, वो वहाँ पर ही खड़ा था, है ना। उनकी आंखों के सामने वो हुआ था और शायद वो भी उसमें शामिल था। एक ऐसा व्यक्ति, शायद उसको भी हम मर्डरर कह सकते हैं, प-, परमेश्वर के लोगों को सताने वाला। पर जब वो दमस्कस के रास्ते पर परमेश्वर से उसका एनकाउंटर हुआ, परमेश्वर को मिला, उसको भी अपने आप के, अपने आप के सारे पापों को पश्चाताप करके जब वो प्रभु के प्रेजेंस में आ गया, जब प्रभु का एनकाउंटर उनको हुआ, उसके बाद में वो साउल नहीं रहा, वो पाउल बन गया। और यहाँ तक कि पूरे नए नियम में सबसे ज़्यादा यदि पत्रियाँ या जो लेखन है वो परमेश्वर ने पाउल के द्वारा कलीसिया को दी। कलीसिया की नींव, फाउंडेशन में जो जो शिक्षाएं हैं वो परमेश्वर ने अन्य प्रेरितों के द्वारा भी, पर ज्यादातर पाउल के द्वारा भी। और पाउल एक जगह पर कहता है कि ऐसा कोई प्रदेश बाकी नहीं है कि जहां मैं प्रभु के सुसमाचार को लेकर गया नहीं हूं। प्यारो, एक ऐसे साउल को परमेश्वर इस्तेमाल कर सकता है जब वो प्रभु की प्रेजेंस में आया, जब एक पापी को परमेश्वर ने बदल कर अपना चेला बनाया। विलाप गीत आप मेरे साथ निकालिए, तीसरा विलाप गीत, तीसरा अध्याय, 22 और 23वीं आयत। आज जिस विषय पर हम बात कर रहे हैं, परमेश्वर के क्षमा का सामर्थ्य या पश्चाताप का सामर्थ्य। जब हम पश्चाताप करते हैं परमेश्वर क्षमा करता है, तो पश्चाताप का सामर्थ्य। परमेश्वर का वचन विलाप गीत 3 22 और 23 में कहता है कि हम मिट नहीं गए, यह यहोवा की महाकरुणा का फल है, क्योंकि उसकी दया अमर है, प्रतिभोर वह नई होती रहती है, तेरी सच्चाई महान है। प्यारो, अपने आप के बारे में सोचे, क्या आज हम जिंदा है? हमारे पूरे जीवन को यदि हम सोचे तो बाइबल तो कहती है कि पाप का जो रिवॉर्ड है, पाप नो मुसारो मरण है, मतलब पाप का जो रिवॉर्ड है उसके सामने जो हमें मिलेगा वो तो मृत्यु मिलेगा। पर परमेश्वर की ये दया है कि उस, वो हमें क्षमा करता है और आज भी हम जीवित हैं। परमेश्वर की दया के कारण, उसकी कृपा के कारण हम मिट नहीं गए हैं, हम जिंदा है, तो ये परमेश्वर की कृपा है। यशाया, आइजाया, यशाया 43, 43 और 25वीं आयत। यशाया उसका तैयालीस, 43 और 25वीं आयत। वहां परमेश्वर कहता है कि मैं वही हूं जो अपने नाम के निमित्त, क्योंकि वो पवित्र परमेश्वर है और हम सब उनकी रचना है, वो कहता है, वो पवित्र परमेश्वर कहता है कि मैं अपने नाम के निमित्त तेरे अपराधों को मिटा देता हूं और तेरे पापों को स्मरण न करूंगा। मैं तेरे पापों को स्मरण नहीं करूंगा। वहां उसके पहले प्रभु कहता है कि आओ और मेरे साथ बातचीत करो, मेरे साथ विवाद करो कि ऐसा कौन सा पाप है जो मैं आपको क्षमा नहीं कर सकता हूं। प्यारो, जरूरत है प्रभु के पास जाने की, बातचीत करने की। हमारी हर एक उन, उन गिल्ट, जिस भी पापों के कारण जो भी दोषित होने की ला-, जो भावनाएं हैं उसको परमेश्वर के सामने रखने की, और परमेश्वर आपको क्षमा करने के लिए तैयार है। ऐसा कोई पाप नहीं है जिसे परमेश्वर क्षमा न कर सके। नहीं, कई बार हम सोचते हैं, बीते दिनों में यहाँ पर, अ, यूथ रिट्रीट था, उसमें भी कई सारे क्वेश्चंस आए जो इस विषय पर थे। प्यारो, ऐसा कोई पाप नहीं है जो प्रभु यीशु मसीह के लहू से बड़ा हो। आपके और हमारे पापों का शायद कितना भी बड़ा ढेर हो, पर उसके सामने प्रभु यीशु मसीह का लहू वो बड़ा है। प्रभु यीशु मसीह का लहू वो सामर्थी लहू है जो हमारे पापों को क्षमा करता है। परमेश्वर वो दया और करुणा का सागर है। वो कभी भी अपने बालकों को, अपने बच्चों को प्रेम करना नहीं छोड़ सकता और इसीलिए वो क्षमा करता है। वो प्रेम करता है और इसीलिए वो हमें माफ़ करता है। हमारे माता-पिता, आपके अगवे, वो भी नहीं आपको प्रेम करते हैं। घर में शायद आप कोई भी भूल कर दो, कोई भी चूक कर दो, शायद वो आपको टोकेंगे, शायद आपको शिक्षा भी देंगे, सोटी भी मारेंगे, पर वो आपको त्याग नहीं देते हैं, है ना? वो आपको क्षमा करते हैं। कई बार कई घरों में से कई बच्चों को आप पेपर में देखते होंगे, है ना, कि अब से इससे मेरा कोई नाता नहीं है, पर उसमें से कई सारे माँ बाप आप दस साल से दस साल के बाद मिलोगे, वो हंसी खुशी एक साथ रहते होंगे, हंसी खुशी एक साथ रहते, क्योंकि वो एक देखो एक, एक संसार का पिता जब सब कुछ भुलाकर अपने बेटे को या बेटी को स्वीकार करता है, वो तो स्वर्गीय पिता है, है ना, वो स्वर्गीय पिता है। वो क्यों ना कर कर आपको और मुझे माफ करेगा। वो परमेश्वर क्षमा करने वाला परमेश्वर है। जब आप अपने पापों को क्षमा करके पश्चाताप करते हो, नहीं कबूल करते हो प्रभु के आगे, आगे कि प्रभु मैं तेरे पास आता हूं, मैंने ये ये पाप किए हैं, प्रभु तू मुझे क्षमा कर, परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के लहू में उन सारे पापों को धो देता है। आपको पता है पुराने नियम और नए नियम में जो सबसे बड़ा भेद, पुराने नियम में क्या होता था, जो भी परमेश्वर की प्रजा थी या जो भी लोग वहां पर बलिदान चढ़ाने के लिए जाते थे, वो लहू मेमने का या बैल का, मतलब पशुओं का लहू, वो पापों को कवर करता था, उसको मिटा नहीं देता था, उसको धो नहीं देता था, वो कवर करता था। और इसीलिए उनको बार-बार वो बलिदान चढ़ाने की आवश्यकता होती थी। पर नए नियम में जब प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस के ऊपर अपना बलिदान किया, अपने आप को, अपने, अपने जीव को त्याग दिया, अपने प्राणों को त्याग दिया, और वहां नहीं वचन कहता है कि जो कोई उसके ऊपर विश्वास करे उसका अब नाश ना होगा, पर वो अनंत जीवन पाएगा। अनंत जीवन पाना मतलब उसका उद्धार होना, उसका अर्थ ही है कि उसको क्षमा किया गया है, उसके पापों को माफ किया गया है। क्योंकि जीवन और मृत्यु तो पाप का, पाप की जो मजदूरी है वो मृत्यु है। उसके जब तक पाप क्षमा नहीं होगे वो अनंत जीवन में प्रवेश नहीं कर सकता। तो जब परमेश्वर कहता है कि मैंने तुझे क्षमा किया है, मैंने तुझे अनंत जीवन दिया है, क्योंकि हमने उस पर विश्वास किया, प्रभु ने हमें अनंत जीवन दिया, तो बीच में जो होता है वो है पापों की क्षमा। हालेलुया। परमेश्वर के पास जब हम आते हैं, उसके ऊपर विश्वास करते हैं, परमेश्वर हमें क्षमा करता है। और परमेश्वर का वो लहू, प्रभु यीशु मसीह का लहू हमारे पापों को मिटा देता है, धो देता है और उसे कभी भी याद नहीं करता है।
पहला यूहन्ना पहला अध्याय और सात और नौवीं आयत। आगे हम उन तीन विषयों पर जाएंगे, पर उसके पहले ये वचन हम पढ़ लेते हैं ताकि उसको हम और भी अच्छी तरीके से समझे। पर यदि पहला यूहन्ना पहला अध्याय सात से सातवीं और नौवीं आयत, पर यदि जैसा वह ज्योति में है वैसे ही हम भी ज्योति में चले तो एक दूसरे से सहभागिता रखते हैं और उसके पुत्र यीशु का लहू हमें थोड़े पापों से शुद्ध करता है। कोई कोई पापों से शुद्ध करता है, कुछ कुछ बाकी रखता है। नहीं, क्या लिखा है? सब पापों से शुद्ध करता है। सब पाप, सब पापों से शुद्ध करता है। नौवीं आयत, यदि हम अपने पापों को मान ले, मतलब हम कबूल करें, हम कन्फेस करें, तो वह हमारे पापों को क्षमा करने और हमें सब अधर्म से शुद्ध करने में विश्वास योग्य और धर्मी है। विश्वास योग्य का मतलब क्या है पता है? फेथफुल, मतलब विश्वास योग्य, मतलब जब भी आप कन्फेस करोगे वो क्षमा करेगा ही करेगा। ही इज फेथफुल गॉड, वो विश्वास योग्य है, वो अपने वचन से फिरेगा नहीं, वो मुकर नहीं जाएगा कि नहीं ये तेरा ये पाप तो बहुत बड़ा है। प्रभु यीशु मसीह के लहू के सामने कोई पाप उतना बड़ा नहीं है कि वो आपको क्षमा ना करे। और वो धर्मी है, वो राइटियसनेस, वो खुद का जो, जो वो न्यायी है और वो अपनी धार्मिकता, अपना जो न्यायी होना है वो हमको देता है। जब हम पश्चाताप करते हैं हमारे सारे पापों को प्यारो, जब भी हम कन्फेस करते हैं, पश्चाताप करते हैं, उसको धोया गया है, हमें शुद्ध किया गया है और परमेश्वर के सामने एक निर्दोष, ब्लेमलेस, कोई भी दोष रहित परमेश्वर हमें प्रस्तुत करता है, है ना। वही है प्रभु यीशु मसीह का बलिदान, वही है परमेश्वर के माफी का सामर्थ। जब हम पश्चाताप करते हैं, परमेश्वर की माफी वहां से हमारे ऊपर रिलीज होती है, प्रकट होती है। प्यारो, क्या आप आभारी नहीं होंगे इस पाप, पापों की जो माफी परमेश्वर ने हमें दी है? हमारा हृदय क्या आभारी नहीं होना चाहिए? कई बार हम जो एक आभार मानना चूक जाते हैं कि प्रभु ने हमें क्षमा किया है। आइए हम थोड़ी चंद, चंद सेकंड्स अपनी आंखों को बंद करें और चुप मत रहिएगा, है ना। प्रभु से कहिए कि प्रभु तूने मुझे क्षमा किया है, प्रभु मेरे पाप तो कितने घोर थे, प्रभु वो किरमच के समान लाल थे, पर प्रभु आपने उसको हिम के समान श्वेत किया है। अपने अपने जीवन के बारे में सोचे और जो भी आपको याद आता है प्रभु को धन्यवाद करें कि प्रभु मेरा ये पाप था, पर प्रभु आपने मुझे क्षमा किया। प्रभु मैं तो तेरे सन्मुख उठ बैठने के लिए, तेरे सामने प्रस्तुत होने के लिए लायक नहीं था, पर प्रभु तूने मुझे धोया तेरे लहू से, तूने मुझे शुद्ध किया और प्रभु परमेश्वर के सामने मुझे निर्दोष प्रस्तुत किया। प्रभु मैं तेरा धन्यवाद करता हूं। धन्यवाद करे, धन्यवाद करे इस पापों की क्षमा जो हमने पाई है प्रभु यीशु मसीह के बलिदान में। हालेलुया।
क्या आप चाहते हो कि प्रभु ने जिस रीति से हमें माफ किया वैसे ही उसकी जैसी दया है, उसकी जैसी करुणा है, वैसे हम भी एक दूसरे के प्रति बताएं, लोग आपके प्रति बताएं। कई बार आपको लगता है कि इसने मुझे क्षमा नहीं किया, उसने मुझे क्षमा नहीं किया, और कई बार हो सकता है कि आपने किसी को क्षमा नहीं किया हो, है ना। और आपको पता है माफ़ी देना वो सिर्फ ऑप्शनल नहीं है, वो कमांडमेंट है, वो एक आज्ञा है कि तुम अपने अपराध, अप-, अपने अपराधियों को जिन्होंने भी आपके विरुद्ध कुछ किया उसको क्षमा करोगे, परमेश्वर आपको क्षमा करेगा। माफी दो तो माफी पाओगे। It is a commandment, ये एक आज्ञा है। हमें अब परमेश्वर की माफी जैसे मिलती है, परमेश्वर जैसे हमें माफ करता है, वैसे यदि आप भी किसी को माफ करना चाहते हो या माफी को पाना चाहते हो तो वो कैसे कर सकते हैं, आइए इस बारे में हम सीखें। सबसे पहली बात जो हम जिस तीन पड़ाव के बारे में हमने देखा था, तो सबसे पहला एक पापी, मतलब जो प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानता है उसको पापी के रूप में ही नहीं। देखो इस संसार में दो लोग हैं, एक जो परमेश्वर को जानते हैं, एक जो परमेश्वर को नहीं जानते हैं। बाइबल उसको उजियाले की यानी कि प्रकाश की संतान के रूप में बताता है और अंधकार के संतान के रूप में बताता है, है ना। तो एक पापी व्यक्ति का माफी प्राप्त करना मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसने अभी तक परमेश्वर को नहीं जाना है, वो प्रभु के पास आएगा और प्रभु उसको क्षमा करेगा। वो परमेश्वर की पहचान को पाएगा और प्रभु उसको क्षमा करेगा। एक क्षमा किया गया पापी, पहला पड़ाव। एक समय पर कहीं ना कहीं हम सब इस जगह पर थे, अपने जीवन के इस पड़ाव पे थे। और शायद आप में से जो लोग शायद अभी-अभी प्रभु के पास आए हो, अभी-अभी प्रभु को जाना है, तो आप इस पड़ाव में हो, है ना। एक पापी व्यक्ति को माफ किया जाना, एक पापी को जब माफ किया जाता है, सबसे पहले जो उसके जीवन में हुआ था, क्योंकि वो प्रभु को नहीं जानता था, वो प्रभु से दूर था। एदम, एदन की वाटिका में जो हुआ था वो क्या हुआ था, पहले वो प्रभु की संगति में थे आदम और हवा, पर जब पाप हुआ, जब उन्होंने परमेश्वर की आज्ञा को नहीं माना, परमेश्वर ने जो कहा था वो नहीं किया और उसके विपरीत किया, तो वो परमेश्वर से दूर हो गए। एदन की वाटिका से उनको निकाल दिया गया, वो एक पापी हो गए। पर परमेश्वर ने उनके लिए एक मेमने को काटा और उनका जो, अ, अ, चमड़ा था उसका वस्त्र उनको पहना है। परमेश्वर ने उनको क्षमा तो किया नहीं, रिश्ते को नहीं तोड़ा, पर जो संगति थी, जो एक, एक उनके प्रेजेंस में आदम और हवा रहते थे, वहां से वो दूर हो गए। रिश्ता परमेश्वर ने रखा, पर उनकी प्रेजेंस में से, उनकी उपस्थिति में से वो दूर हो गए, उनकी संगति से में, क-, संगति में से वो दूर हो गए। एक पापी व्यक्ति उसके जीवन में, यानी कि जो प्रभु को नहीं जानते हैं, अब तक क्या होता है, वो अपनी इच्छाओं के लिए जीता है। मुझे मेरे जीवन में ये करना है, चाहे किसी का कुछ भी हो, है ना। संसार में कहते हैं ना कि दूसरों के कंधे पर पैर रखकर आगे बढ़ना। नीचे वाला कितना भी कुचल जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। संसार में ऐसा ही होता है ना, जिसको हम बोलते हैं वो पॉलिटिक्स है, है जॉब पर, नौकरी पे बहुत पॉलिटिक्स है, बहुत सारी चीज़ें होती है, है ना। कभी कहीं ना कहीं हम भी वहीं थे, इस संसार के पाप के दलदल में थे। वैसी ही सोच शायद हो सकता है कि आपकी और हमारी रही हो। जब हम पहली बार प्रभु को जाना था, हम इस पड़ाव पर थे कि हम एक पापी थे, पर परमेश्वर ने हमें क्षमा किया। तब क्या था, हम हमारे जीवन के मालिक थे। मेरी इच्छा, मेरी योजना और मैं, मैं और मैं, मैं आगे बढ़ूं, चाहे संसार का लोगों का कुछ भी हो, हमारे आसपास जो रहता है उसका कुछ भी हो, नहीं दूसरे हमारे आंगन में जो कचरा होता है उसको डस्टबिन में ना डालकर कहाँ, मतलब दूसरों का कुछ भी हो, ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल है ना, दूसरों का कुछ भी हो, मेरा आंगन क्लीन रहना चाहिए, मेरा जीवन अच्छा रहना चाहिए, मैं जीवन में प्रगति करना चाहिए, मैं, मेरा प्रमोशन होना चाहिए, दूसरों का कुछ भी हो। कई बार जॉब में, जॉब में ऐसा होता है कि दूसरों के प्रति झूठ बोलकर उनको यहाँ तक कि उसको निकाल देने की भी कोशिश की जाती है ना। तो ये भी हमारे जीवनों में था, हम हमारे जीवन के मालिक थे, पर जब हम परमेश्वर के पास आते हैं, वहाँ आपको पता है पश्चाताप करना नहीं होता है, सिर्फ परमेश्वर के पास इंसान आता है, परमेश्वर उनको क्षमा करता है। कैसे हम एक पापी व्यक्ति, मतलब जब हमने प्रभु को नहीं जाना था, कैसे उद्धार पाया? रोमनों की पत्री, ये शुरुआत कैसे हुई? रोमनों की पत्री दसवां अध्याय नौवीं और दसवीं आयत। रोमनों की पत्री दसवां अध्याय नौवीं और दसवीं आयत, कि यदि तू अपने मुंह से यीशु को प्रभु जानकर अंगीकार करे और अपने मन से क्या करे, विश्वास करे कि परमेश्वर ने उसे मरे हुओं में से जिलाया, तो तू निश्चय उद्धार पाएगा। क्या लिखा है? सिर्फ मुंह से अंगीकार करना है, मुंह से बोलना है, है ना, वो, और हृदय में विश्वास करना है, तो तू निश्चय उद्धार पाएगा। क्योंकि धार्मिकता के लिए मन से विश्वास किया जाता है और उद्धार के लिए मुंह से अंगीकार किया जाता है। धार्मिकता के लिए क्या करना है? विश्वास करना है और उद्धार के लिए मुंह से अंगीकार करना है कि प्रभु मैं तुझे अपना प्रभु और अपना उद्धारकर्ता मानता हूँ। ये पहली बार, जब हमने पहली बार प्रभु को जाना था, तो एक पहला पड़ाव है कि जहां इस संसार के कोई भी मनुष्य को जब भी वो प्रभु की प्रेजेंस में या परमेश्वर के पास आता है, प्रभु यीशु का नाम लेता है कि प्रभु मैं तुझे अपना प्रभु मानता हूँ, प्रभु उसको क्षमा करता है। क्यों पता है? क्योंकि ऑलरेडी उन्हें उसने कीमत चुका दी है।
है ना। ऑलरेडी उन्होंने प्रभु, प्रभु ने क्रूस के ऊपर अपनी जान देकर, अपने लहू को बहाकर कीमत चुका दी है। एक पापी व्यक्ति जब अपने पापों को कबूलात करता है तो वो बाइबल कहती है कि वो एक नई सृष्टि बन जाता है, है ना। दूसरा करिंथ, उसका करिंथियों की दूसरी पत्री पांचवा अध्याय और सत्रहवीं आयत। करिंथियों की दूसरी पत्री पांचवा और पांचवा, अ, अध्याय और सत्रहवीं आयत। यदि किसी को मिलता है तो आप जोर से पढ़ोगे, किसी को भी।
इसलिए यदि कोई मसीह में है तो वह नई सृष्टि है, पुरानी बातें बीत गई है, देखो सब बातें नई हो गई है।
क्योंकि अब पहले वो संसार में था, पर अभी वो मसीह के पास आया है, मसीह में आया है। प्रभु को अपना उद्धारकर्ता के रूप में उसने मान लिया है, उसने मुँह से अंगीकार किया है, प्रभु के ऊपर विश्वास किया है। और प्रभु कहता है कि यदि ऐसा कोई व्यक्ति, क्योंकि अभी वो मसीह में है, तो वो क्या है? वो नई सृष्टि है, वो नई सृष्टि है। अभी वो पहले का नहीं रहा, अभी वो नया हो गया है। उसके सारे भूतकाल को, उनके पाप को, पापों को परमेश्वर ने क्षमा किया है और वो एक नई सृष्टि बन गया है। पुराना जो भी था वो अब चला गया है और देखो सब कुछ नया हुआ है। मतलब जब पहली बार हमने प्रभु को जाना था, परमेश्वर ने हमें नया किया है। यशायाह 44, आप निकालिए मत, 44 और 22 में प्रभु ऐसा कहता है कि वो यदि बादलों की तरह हो, आपके पाप है, काली घाटी के समान है, प्रभु उसको मिटा देता है। बादल को आपने देखा है, पहले होते हैं, बाद में वो बिखर जाते हैं। बिखरने के बाद आपको क्या बादल दिखता है? वो नहीं। प्रभु कहता है कि उस बादलों के समान मैंने तेरे पापों को मिटा दिया है, है ना। बादलों के समान जब वो बिखर जाते हैं, बाद में वो बादल नहीं रहता। मतलब जब प्रभु हमें क्षमा करता है तो अभी वो पाप नहीं रहा। अब रिविलेशन में, प्रकाशित वाक्य में यदि पढ़ोगे तो वहां सिर्फ जीवन के पुस्तक के विषय में बात नहीं की है। दूसरा भी एक पुस्तक है जहां हमारा हर एक किया करना लिखा जाता है। आपको पता है क्या होता है जब हम पश्चाताप करते हैं, उस पापों को अंगीकार करते हैं, माफी मांगते हैं, प्रभु, प्रभु का लहू उस पर आता है और वो मिट जाता है। प्रभु का लहू उस, उस जहां वो पापों के विषय में लिखा है ना, जब हम अंगीकार करते हैं, मा-, माफी मांगते हैं, पश्चाताप करते हैं, वहां प्रभु का लहू आता है और उ-, उस बुक में से वो मिट जाता है, वो कवर हो जाता है। उसके बाद वो कोई पढ़ नहीं सकता।
पहला यूहन्ना एक और, अ, सात और नौ हमने पढ़ा कि जब भी हम कन्फेस करेंगे, जब भी हम पश्चाताप करेंगे, वो विश्वास योग्य है कि वो हमें क्षमा करे। यशायाह पहला अध्याय और अठारहवीं आयत में भी यही है कि यदि हमारे पाप वो लाल रंग के हो, पर प्रभु उसको हिम के समान श्वेत करेगा। यानी कि परमेश्वर हमें क्षमा करेगा और हमें नई सृष्टि बनाता है। नई सृष्टि परमेश्वर ने हमें बनाया। एक सैयद बादशाह करके एक व्यक्ति के नाम, अ, एक व्यक्ति के बारे में शायद आपने वर्शिप में भी सुना है, फिर से एक बार उस बात को याद करते हैं। सैयद बादशाह नाम का एक व्यक्ति, एक लड़का छोटा था। आपको पता है वो क्या काम करता था? यदि आप में से किसी का बटवा या कुछ गया हो कभी भी, तो वो वो काम करता था। लोगों के बटवे चुराना, पॉकेट मार जिसको हम बोलते हैं, वो एक पॉ-, पॉकेट मार था। और नहीं, क्योंकि उसका कोई था नहीं इस संसार में, वो रेलवे स्टेशन पर पॉकेट मारना, चोरी करना, ये सब काम किया करता था। एक दिन क्या हुआ, एक प्रभु के दास का उसने बटवा चुराया और ये पहली बार ऐसा हुआ कि वो किसी ने उसको पकड़ लिया और प्रभु के दास ने उसको माफ तो किया, पर प्रभु ने उस प्रभु के दास को बोला कि इसको तू अपनी बाइबल कॉलेज में अपने संग ले जा। और वो उनसे बात करता है, वो जाने के लिए तैयार होता है। वहाँ बाइबल कॉलेज में जाने के बाद भी नहीं, वो पुराना स्वभाव अभी भी है, है ना, अभी भी है। तो वहाँ पे भी वो चोरियाँ करता है। एक बार उन्होंने सिर्फ प्रभु के दास को दिखाने के लिए उनके ऐसे सामने बैठे थे, कुछ बात की, और जैसे ही वो दूर हुए, उन्होंने थोड़े दूर जाकर कहा कि पास्टर जी अपना जेब जरा, जेब जरा चेक करिए। <laughs> वहाँ वो बटवा नहीं था। इतना वो मतलब सातिर था, उतना तेज था, है ना। बाइबल कॉलेज में प्रभु, प्रभु के दास के सामने उनका बटवा चुराया, उनको पता नहीं चला। ऐसा व्यक्ति वहां जाकर भी, और वहां से वो दो तीन चार बार वहां से निकलने की कोशिश किया और निकल कर गया भी, पर जैसे वो अपने जीवन के बारे में बताकर कहता है कि एक समय आया कि जब किसी के साथ उसका झगड़ा हुआ था, उनके शरीर के ऊपर घाव थे और वो एकदम रोड के ऊपर चल रहा था, और परमेश्वर का आत्मा, प्यारो इसीलिए कहता हूं कि नहीं, परमेश्वर का प्रेम आपको नहीं छोड़ता है। परमेश्वर का आत्मा उससे बातें कर रहा था और वहां पर वो घुटनों पे आकर ऊपर देखकर कहता है कि यदि इस संसार में कोई परमेश्वर है तो मेरे जीवन को बदल, है ना, मैं अच्छा होना चाहता हूँ, मेरे जीवन को तू बचा ले। और जो सृष्टि का परमेश्वर है, है ना, कोई मनुष्यों के हाथों का बनाया परमेश्वर नहीं, जो सृष्टि को रचने वाला परमेश्वर है वो ही ऐसी पुकार को सुन सकता है। और उन्होंने वहां से सुना और फिर से वो जितनी भी बार भाग जाता था, प्रभु का दास उसको ढूंढकर वापस ले आता था।
प्यारो, यदि इस संसार के पास्टर इतना काम कर सकते हैं तो सोचो वो तो सृष्टि को बनाने वाला आपका, मेरा, हम सबका वो पिता है, वो कैसे कर कर आपको छोड़ देगा। वो पास्टर फिर से उनको ले आए और इस बार सच में उसने पश्चाताप किया और आज वो आराधना भी कराता है और वो प्रभु का दास है। अलग-अलग जगह जाकर पर अपनी खुद की गवाही बताता है और आज वो प्रभु का दास है। एक ऐसा पॉकेट मार, एक ऐसा प्या-, पापी जिसको परमेश्वर ने बदल दिया और आज वो प्रभु का सेवक है। जीवन के एक दूसरे पड़ाव में जब हम आते हैं कि एक विश्वासी, अभी हम एक विश्वासी हो गए हैं, तो क्या हमारे जीवनों में पाप होता है कि एक पवित्र जीवन ही है? नहीं, जब से हम विश्वासी बन गए, जब से हमने प्रभु का हाथ थामा, हमने कोई झूठ नहीं बोला, हमने कोई चोरी नहीं की, हमने कभी गलत नज़रों से नहीं देखा, कुछ पाप नहीं किया, हम पवित्र जीवन जी रहे हैं। क्या ऐसा है? नहीं, हम सभी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती, पाप किया है। और इसीलिए बाइबल कहती है कि सबने पाप किया और सब परमेश्वर की उस महिमा से, यानी कि परमेश्वर की उस पवित्रता से बहुत दूर है, परमेश्वर की उस महिमा से रहित है। पर परमेश्वर ने इसीलिए प्रभु यीशु मसीह के रूप में, उसके लहू के रूप में, उसके उस क्रूसीय बलिदान में हमारे लिए एक योजना की। एक विश्वासी व्यक्ति जब वो पाप करता है, ये बहुत ही आवश्यक है कि वो पूरी चीज़ वो प्रभु को बताए कि प्रभु मैंने मेरे जीवन में ये काम किया है, मैं, मुझसे ये पाप हुआ है, तो मुझे क्षमा कर। जब एक पापी व्यक्ति प्रभु के पास आता है, प्रभु को विश्वास करता है, प्रभु के ऊपर, प्रभु उसको माफ़ करता है। वहाँ उसको पूरी जन्म से लेकर सब कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है, प्रभु सब कुछ जानता है और शायद उस व्यक्ति को या हमें पत-, याद भी ना हो, है ना। इसीलिए जब हम पापी थे, प्रभु हमें क्षमा करता है, उसकी प्रेजेंस में आते हैं, उसके ऊपर विश्वास करते हैं, प्रभु हमें क्षमा करता है। पर जब हम एक विश्वासी है, अभी हम प्रभु के पीछे चल रहे हैं, प्रभु के चेले बने हैं, जो भी पाप होता है उसका अंगीकार करना, प्रभु के सामने उसकी माफ़ी को मांगना बहुत ही आवश्यक है। आपको पता है साउल राजा और दाऊद राजा में एक जो अंतर था, जब साउल राजा ने पाप किया वो समूएल से माफ़ी मांगता है, पर जब पाउल, जब जो दाऊद राजा था उसने जब पाप किया था, उसने कहा प्रभु मैंने तेरे विरुद्ध ये पाप किया, और प्रभु ने उसको क्षमा किया। हम जो भी इस संसार में करते हैं, हो सकता है वो किसी व्यक्ति के विरुद्ध में हो इस संसार में, पर उससे भी परे, उससे भी ऊपर वो सबसे पहले परमेश्वर के खिलाफ है और माफ़ी सिर्फ परमेश्वर की ओर से आती है, है ना। इसीलिए जरूरी है कि परमेश्वर के सामने हम उन बातों को रखें और बताएं कि प्रभु मैंने ये किया है, और परमेश्वर अपनी दया के कारण, अपनी विश्वास योग्यता के कारण, प्रभु यीशु मसीह के उस क्रूसीय बलिदान के कारण, उस लहू की वाचा के कारण परमेश्वर हमें क्षमा करता है। आपको पता है पतरस एक जगह पर जब प्रभु यीशु मसीह चेलों के पैर धो रहे थे, नहीं कुछ सिखाने के लिए, पतरस वहां कहता है कि प्रभु मैं तुझे नहीं छूने दूंगा, मेरे पैर मैं तुझे नहीं धोने दूंगा। प्रभु कहता है कि यदि मैं ये ना करूं तो तुझसे मेरा कोई साझा नहीं है, मतलब तेरा तुझसे मेरा कोई रिश्ता नहीं है। तो तब पतरस क्या होता है, थोड़ा आगे बढ़कर, तो, तो प्रभु तू मुझे पूरा धो दे, है ना। प्रभु क्या कहता है कि जिसके जो धुला हुआ है उसको फिर से धोने की आवश्यकता नहीं है। हम सभी जब प्रभु यीशु मसीह को जाना, हम धुले हुए हैं, प्रभु ने हमारे आत्मा को शुद्ध किया है। कहीं ना कहीं जो हमारे प्राण यानी कि हमारे स्वभाव, हमारे विचार, हमारी आदतों में कोई भी ऐसी चीज़ें हैं और उसके कारण जब पाप होते हैं, उसके, उसकी माफ़ी मिलना और मांगना वो आवश्यक है, उसका पश्चाताप करना वो आवश्यक है। और प्रभु जब भी आप प्रभु के पास जाओगे, प्रभु हमें क्षमा करता है, अपने लहू में वो धोता है। और परमेश्वर की नहीं, विश्वासी के जीवन में, हमारे जीवन में यदि ये परमेश्वर की योजना है प्रभु यीशु के लहू में, पर वो हमें लाइसेंस नहीं देती है, वो हमसे हो गया है, आप परमेश्वर से क्षमा मांगे और परमेश्वर आपको क्षमा करेगा। वो पाप शायद कितना भी बड़ा हो आपकी नज़रों में, उसकी नहीं, शैतान की जो बड़ी दुष्ट योजना है ना, वो क्या है पता है? जब भी कुछ हो जाता है शैतान आपको उसी विचारों में रखेगा और आप अपने आप को दोषित गिनोगे, और यहाँ तक कि अपने आप को नहीं, आप कई लोग कोशिश करते हैं कि खुद के ऊपर कुछ ना कुछ करने की कोशिश करते हैं, खुद को मिटाने की कोशिश करते हैं, और वहाँ पर फिर दुष्टात्माओं को मौका मिलता है उस दोषित भावनाओं के ऊपर, और वो वहाँ से आकर यहाँ तक कि लोगों को नहीं, सुसाइडल स्पिरिट उनके जीवनों में काम करता है, और कई लोग आत्महत्या की ओर सोचते हैं और वैसा करने का प्रयास करते हैं। उसके पीछे जो है वो अपने आप को नहीं दोषित मानना। परमेश्वर चाहता है कि ऐसी हर एक दोषित भावनाओं से परमेश्वर हमें छुड़ाए, आपको छुड़ाए, और उसके लिए जो आवश्यक है वो है पश्चाताप। पश्चाताप का ये सामर्थ्य है जो आपको और मुझे क्षमा करता है। यदि हम विश्वासी है, आज भी कोई ना कोई भूल होती है, जरूरी है कि उसके बाद आप उसमें वापस ना जाए। नहीं, कई कई बेवड़ों को आपने देखा है, नहीं इस साल मैंने अभी ये आखिरी बार अभी छोड़ दिया, पर दूसरे जैसे ही न्यू ईयर का दूसरा दिन आता है फिर से शुरू हो जाता है। तो वैसे नहीं, पर पूरा यू टर्न लेना है, है ना। परिवर्तन मतलब हमें पूरा चारों ओर से हमें मुड़ जाना है, अभी उस रास्ते में नहीं जाना है। यहाँ तक कि, अ, जो बिब्लिकल जो डेफिनेशन है उसके अनुसार हमारी थिंकिंग भी, हमारे विचार भी उस दिशा में नहीं जाने चाहिए, है ना। पूरा यू टर्न प्रभु की ओर। और तीसरा, एक विश्वासी का दूसरे विश्वासी को माफ करना या क्षमा करना।
मत्ती की, अ, मत्ती का सुसमाचार उसका 18वें अध्याय और 21-22 में, नहीं, यहाँ फिर से पतरस की बात है। वो कहता है कि प्रभु यदि मेरा भाई मेरे खिलाफ कुछ करे तो कितनी बार माफ करना चाहिए? हम में से कई कहेंगे एक भी बार नहीं है, नहीं मैं तो माफ नहीं करूंगी, मैं तो माफ नहीं करूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। खासकर जो पारिवारिक नहीं चीज़ें होती है, जब माल मिलकत या कुछ भी आता है उसमें कुछ हो गया है तो, तो हम नहीं छोड़ते हैं। पतरस पूछता है कि प्रभु कितनी बार क्षमा करना चाहता है, करना, करना चाहिए। प्रभु क्या कहते हैं? 7 बार के 70 गुना, 70 गुना 7 बार, मतलब 490 बार नहीं है ना कि जैसे ही 491 आएगा अब से माफ करना बंद। प्रभु कहता है हर बार, है ना। Our forgiveness should never be exhausted. हमारी जो माफ़ी देना है, वो जो हमारा स्वभाव है, वो हमारी जो क्रिया है कि लोगों को माफ़ करना, वो कभी भी खत्म नहीं होना चाहिए। प्रभु ये कहना चाहता कि हमें माफ़ करना है। इस बात को समझाने के लिए प्रभु उसी अध्याय में थोड़े आगे जाओगे तो 23 से 29 तक कोई पढ़िए हमारे में से नहीं, कई बार हम ऐसे आगे बढ़ जाते कि ये आपको पता है, पर इसको हम पढ़ते हैं ना। मत्ती 18 अध्याय 23 से आगे पढ़िए। मत्ती रचित सुसमाचार उसका 18वां अध्याय 23 से आगे
इसीलिए स्वर्ग का राज्य उस राजा राजा के समान है जिसने अपने दासों से लेखा लेना चाहा। जब वह लेखा लेने लगा तो एक जन उसके सामने लाया गया तो दस हजार तोड़े का कर्जदार था। जबकि चुकाने को उसके पास कुछ न था तो उसके स्वामी ने कहा, यह और इसकी पत्नी और बाल बच्चे और जो कुछ इसका है सब बेचा जाए और कर्ज चुका दिया जाए। इस पर उस दास ने गिरकर उसे प्रमाण की प्रणाम किया और कहा, हे स्वामी, धीरज धर, मैं सब कुछ भर दूंगा। तब उस रा, तब उस रा, उस दास के स्वामी ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया और उसका कर्ज भी क्षमा कर दिया। परंतु जब वह दास बाहर निकला तो उसके संगी दासों में से एक उसको मिला जो उसके सौ दीनार का कर्जदार था। उस उसने उससे उसे पकड़कर उसका गला घोटा और कहा, जो कुछ तुझ पर कर्ज है भर दे। इस पर उसका संगी दास गिरकर उससे विनती करने लगा, धीरज धर, मैं सब भर दूंगा।
आगे। हाँ।
उस, उसने न माना, परंतु जाकर।